सबसे पहले मैं अपने तीप्रा मौथा वोरियर्स, वाई टीएफ वोरियर्स, टीड़बी एफ बुमा गौदल वोरियर्स, टीचीएफ और टीएएस वोरियर्स को हमबाई बोलना चाहता हूँ, आपने हमें सपोर्ट किया और आज एक छोटा साच्ची कॉन पार्टी आज त बुबागरा का माइन में क्या है, आज आपको बुबागरा ख्लेली बोल रहा है, आने वाले एक महने के अंदर अगरतला में हम दो दिन का प्लेरी सेशन, नैशनल एग्जेक्टिव सेशन हम लोग करेंगे, और उस टाइम पार्टी को नीचे से उपर तब हम बदलेंगे औ और नया जान दालेगे, हम सब जानते हैं कि जब तक हमें हमारा constitutional solution for greater टीप्रे लैंड नहीं मिलता है, हमें हमारा भविष्य, हमारा टीप्रे सा का भविष्य खत्रे में है, आज भाशा खत्रे में है, आज भविष्य खत्रे में है, आज आइडेंटिटी खत्रे में है, आज हमारा जमीन खत्रे में है, आज हमें अगर कुछ मिलना है Government of India से, तो हमें एक आवाज में बात करना पड़ेगा, चुप बैठे से कुछ नहीं मिलेगा, इसके लिए मैं पार्टी को बूट लेवल से, ब्लोक लेवल से, डिस्ट्रिक लेवल से, सेंट्रल लेवल से, और कॉर कमिटी से, बदल के, नया जान देना चाहता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ, कि ये एक मेहने के अंदर, आप लोग क्या काम कर रहे हैं, इसके लिए मैं अपने ब्लोक प्रेजडेंस, बूट प्रेजडेंस, डिस्ट्रिक प्रेजडेंस, MDC's, EM's, MLA's, सब लीडर्स को बोलना चाहता हूँ, कि अपने एरिया में आप अगले एक मेहने के अंदर प्रोग्राम कीज़े, जॉइनिंग कराईए और पार्टी को स्रॉंग कीज़े, गाउं में जहां में पानी का प्रोब्लम है, वहां में जाकर हेल्प कीज़े, लेकिन अपने आपको ग्राउंड में लाइए, ये मेरा स्टिक्ट ओर्डर है आपको, आपको बनाया है हमारे तीप्रसा का वोट में, और आपका ड्यूटी बनता है कि आने वाले दिन में आप अपने दौफा के साथ खड़े रहे, ना की नेता बनकर अराम से बैठ़े, जो लोग सब जोनल चैर्मेंस है, जो लोग जोनल चेर्मेंस हैं आपको ये जगा आज मिला है कि आप अपने दोफा के लिए काम करें ये कॉंट्रैक्ट गिरी का जगा नहीं है तो मैं देखना चाहता हूं कि आप एक सिंपल वर्गर बनके काम कीजिए आने वाले एक मेहने में तीपरा मौथा पूरा पार्टी को चेंज करेगा जमीन से उपर तक रिस्ट्रक्चर करेगा जो लोग काम करेंगे जो इसने काम किया है वो पार्टी में उनको जगा मिलेगा लेकिन जिसको पोस्ट मिलकर वो कुछ नहीं कर रहा है जिसने दूसरे पार्टी को हेल्प किया है उनको करके पार्टी से मुक्त क ढूल रहा हूं कि आने वाले धनपुर एलेक्शन में आने वाले लोग सबय घ्रकर को क्या स्ट्राइजी लेना चाहिए यह हमको इसके लिए में अपने MLA's, EM's, Block President, District President, जो इस एरिया के लीडर्स है, उनको मीटिंग रखकर आप लोग लिस्ट हमें दीजे, दो दिन तक उनका खाना, पीना, रहना का खर्चा मैं दिखूंगा, लेकिन तीपरा मौथा को एक ऐसा पार्टी बनना है, जो अपने देश के लिए, अपने दोफा के लि मैं जमीन में आकर फाइट करने के लिए तयार हो और मुझे वारियर्स चाहिए, और वारियर्स वही होता है, जिसके अंदर कमिट्मेंट होता है, वारियर्स वो नहीं होता है, जो सिर्फ इलेक्शन के टाइम भाशन देता है और तब बैठ जाते हैं, मैं फिर से अपने MLA's ब्लॉक प्रेजिडेंट, डिस्टिक प्रेजिडेंट, सेंटल कमिटी मेंबर्स, कॉर कमिटी मेंबर्स, सबको, जोनल चेर्में, सब जोनल चेर्में, सबको बोलना चाहता हूँ, कि आप अपने एरिया में जाएए, कॉंसिट्यूनसी में जाएए, मीटिंग रखें, और हर First National Executive जो अगरतला में होगा उसमें अटेंड करे हजार हो, बारा सो हो मुझे परवा नहीं है लेकिन उनको आना चाहिए और उनको अपना दिल का बात रखना चाहिए और मैं भी अपना दिल का बात उस दिन रखूँगा I wish all of you all आप सब को, मैं आपको प्यार करता हूँ और आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ हमारा काम खतम नहीं हुआ है हमारा movement खतम नहीं हुआ है जब तक constitutional solution हमारा greater tipra run हमको नहीं मिलता है हम लोग चुप नहीं बैठेंगे आराम से नहीं बैठेंगे जाइए जाइए और गर्व से कहिए that we are proud to be a tipraasa जाइए और गर्व से कहिए कि ये party दूसरे party से अलग है जाइए और ये party को अंदर से बदलिए क्योंकि ये power आपके पास है ये party आपका है ये party जाती का है और ये जाती को अगर हमें उठाना है तो हमें next generation हमारा भविश्य के बारे चिंता करना पड़ेगा और ये तबी होगा जो हमारा थांचा रहेगा बेलाइनो हमबाई खुलूंका